Richa Chadha ने हाल ही के दिनों में हो रही आलोचना से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करते हुए एक लंबा नोट शेयर किया है। एक्ट्रेस ने बहिष्कार के रुझानों पर भी रिस्पॉन्स करते हुए कहा है कि इसका उद्योग में रोजगार पर प्रभाव पड़ा है। उनके पोस्ट पर प्यार बरसाने वालों में उनके मंगेतर अली फजल भी शामिल थे। Richa ने अपने Instagram अकाउंट पर गणपति विसर्जन समारोह के दौरान अपना सिर कार से बाहर निकालते हुए एक वीडियो शेयर किया था। उन्होंने इसे एक फिल्म के सेट से एक वीडियो के साथ जोड़ा, जहां क्रू ने शूटिंग शुरू होने से पहले भगवान गणेश की पूजा की। वीडियो शेयर करते हुए Richa ने कहा कि लोग हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की आलोचना करते हैं, वो कभी सेट पर नहीं गए। उन्होंने लिखा, मैं गणेश चतुर्थी के 10 दिन के बाद अपना सिर बाहर निकाल रही हूँ और ये कि एक शांत प्रार्थना के साथ कि हम हिंदी फिल्म उद्योग में हर रोज़ कैसे शूटिंग शुरू करते हैं। विघ्नहर्ता भगवान गणेश की प्रार्थना की जाती है। ये है रोलिंग गणपति कहा जाता है और गणपति बप्पा मोरिया के मंत्रों के साथ समाप्त होता है। मुझे आश्चर्य है कि क्या हिंदी फिल्म उद्योग को बकवास कहने वाले लोग कभी सेट पर गए हैं और वहां काम करने वाले लोगों को देखा है। उन्होंने आंखों में देखकर कहा, मुझे उस पर बेहद शक है। एक्ट्रेस ने आगे कहा है कि बहिष्कार के रुझान ने उद्योग में लोगों के रोजगार को प्रभावित किया है। लाल सिंह चड्ढा, डार्लिंग्स, रक्षाबंधन और ब्रह्मास्त्र सहित कई फिल्मों को हाल ही के दिनों में बहिष्कार का सामना करना पड़ा। Richa ने लिखा, मेरा मानना है कि इंडस्ट्री में लोगों को उनके रोजगार से बेदखल करने के लिए एक बार फिर से कुछ बहिष्कार प्रकार के कॉल किए गए थे। मेरा ये भी मानना है कि फिल्म ने काफ़ी मुनाफा कमाया है। सिस्टम को तोड़ना होगा, फिर से तैयार होना चाहिए और निश्चित रूप से बदलना चाहिए। सब कुछ जल्द ही बदल जाएगा। ठुड्डी ऊपर, सिर ऊपर और बल हम सभी के साथ हो सकता है। अली फजल ने Richa के इस पोस्ट पर एक विंक फेस किसिंग इमोजी देते हुए कमेंट किया। Richa ने अपने पोस्ट से ये भी लिखा है कि वो व्यस्त गानों की शूटिंग के कारण हाल ही में Instagram पर एक्टिव नहीं रही थी, जिसे उन्होंने अब तक की सबसे कठिन चीज़ के रूप में वर्णित किया और कुछ व्यक्तिगत तैयारियों के कारण भी। जैसे कि आप सभी को पता है कि Richa और अली ने इस महीने की शुरुआत में घोषणा की थी कि वो बहुत जल्द शादी के बंधन में बंधने की योजना बना रहे हैं और उसके बाद दोनों ने तैयारियां भी शुरू कर दी थी। अभी डेट फाइनल थी, पर फिर से शादी की डेट में कुछ बदलाव हुए हैं, पर शादी तो पक्की है। लेकिन ये बताया गया है कि प्री वेडिंग फंक्शन दिल्ली में सितंबर के एंड में शुरू होगा और समारोह का समापन अक्टूबर में मुंबई में एक रिसेप्शन के साथ होगा। Bureau report, janbhawanatimes.